सुजुकी बर्गमन स्टीट 125 एंड सुजुकी बर्गमन स्टीट EX दोनों का ही एंजीन ओयल चेंज का प्रिसीजियर सेम है इसके लिए आपको एक 17 mm का बॉक्स स्पैनर चाहिए होता है नहीं तो एक 17 mm का रिंग स्पैनर चाहिए होता है ताकि आप जो ड्रेन बोल्ट है उसे अंस्क्रू कर सको और उसे बहुत साफधनी से अंस्क्रू करके आप यूजड एंजीन ओयल को ड्रेन आउट कर सकते हो और उसके बाद पोर इनलेट से नया एंजीन ओयल को पोर इन कर सकते हो in the engine पर यहाँ पर एक twist है यह जो Suzuki Bergman Street 125 and Suzuki Bergman Street EX में ड्रेन बोल्ट उस किया गया है यह एक soft easily expandable aluminum से बना हुआ है इसे German bolt भी बुला जाता है आसन शब्दों में यह एक soft aluminum से बना हुआ bolt है जिसे की बहुत ही साफधन इसे handle करने की जूरत है अगर आप oversized या undersized tool से इसे operate करने जाओ तो यह damage हो सकता है अगर यह एक बार भी slip हो जाए तो यह damage हो सकता है इसका जो groove है यह बहुत ही नर्म होता है soft होता है इसलिए इसको ब old और soft handedly steady handedly operate करना होता है एक slip मतलब की यह drain bolt खत्म और एक बार इस drain bolt का जो groove है यह अगर नश्ट हो जाए खराब हो जाए तो आपको नया drain bolt डालना पड़ता है और यह damage मतलब की इसे remove करने के लिए engine का जो internal junction part है यह भी damage हो सकता है मतलब की यह जहाँ पर जाके screw in होता है व damage हो सकता है इस विशय के उपर detailed video मेरे channel में डाला हुआ है अप जरूर सर्च करके देख सकते हैं और अगर यह video आपको अच्छा लगा तो like share और subscribe करना मत भूले मिलते हैं अगले video में तब तक देखते रहिए चंदन talks नमस्कार